नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel makers hub में। और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे हम police siren का साउंड जनरेट कर सकते हैं इस चिप के माध्यम से। दोस्तों साउंड जनरेटिंग IC के बारे में मैंने एक पहले भी वीडियो बनाया था, उसमें मैंने UM66 IC use में ली थी, उसका वीडियो आपको यहां पर मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो में हम police siren sound को जनरेट करेंगे इस चिप के माध्यम से। तो दोस्तों ये चिप अलग अलग तरह की आती है जिसमें आपको अलग अलग तरह के साउंड्स मिल जाएंगे, जैसे कि हैप्पी बर्थडे का म्यूजिक या फिर किसी और टाइप की मेलोडी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कर दीजिए, जिससे मैं जब भी नया वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। दोस्तों ये circuit बनाने के लिए हमें सबसे पहले ज़रूरत होगी इस चिप की। ये चिप आप कहां से परचेज कर सकते हैं उस साइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो अगर आप वहां से परचेज करना चाहते हैं तो इस लिंक के माध्यम से परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस चिप को क्लिप में लगा देते हैं और अब हम एक ट्रांजिस्टर यूज में लेते हैं BC547। यहाँ पर दोस्तों आपको BC547 ही यूज में लेना है। अगर आप दूसरा ट्रांजिस्टर यूज में ले तो उसकी पिन आउट चेक कर ले, वो BC547 के अकॉर्डिंग ही होना चाहिए और ट्रांजिस्टर NPN ही होना चाहिए। इसको हम इस चिप में लगा देते हैं और ट्रांजिस्टर का जो फेस है वो इस तरफ रहेगा, तो इसका भी आप ध्यान रखें। अब हम एक रेजिस्टेंस लेते हैं, इस रेजिस्टेंस की वैल्यू है 150 किलो ओम। इसको हम चिप में यहाँ पर लगा देते हैं। अब दोस्तों हम ट्रांजिस्टर और रेजिस्टेंस की सोल्डरिंग कर देते हैं। अब दोस्तों हम यहाँ से दो वायर कनेक्ट करते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव बैटरी कनेक्शन के लिए। और अब हम एक स्पीकर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको इस टाइप का स्पीकर लेना है क्योंकि ये स्पीकर काफ़ी अच्छा साउंड जनरेट करता है और ये आपको खिलौनों में आराम से मिल जाएगा और आप इसे परचेज करना चाहो तो भी आपको ये इजीली मिल जाएगा। तो दोस्तों इस स्पीकर की भी हम सोल्डरिंग कर देते हैं। यहाँ पर एक वायर पॉजिटिव साइड से कनेक्ट कर देते हैं और दूसरा वायर हम चिप के ऊपर इस पिन से कनेक्ट कर देते हैं। तो दोस्तों ये जो circuit है 3 to 5 volt तक वर्क करेगा। तो यहाँ पर हम चाहे तो लिथियम आयन बैटरी यूज में ले सकते हैं। मैं यहाँ पर लिथियम आयन सेल ही यूज में ले रहा हूँ और अगर आप चाहें तो लिथियम आयन बैटरी की जगह नॉर्मल सेल भी यूज में ले सकते हैं। नॉर्मल सेल आप 2 या 3 लगा सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सुन सकते हो इसमें police siren का साउंड जनरेट हो चुका है। ये चिप आपको अलग अलग साउंड के लिए भी मिल जाएगी। और दोस्तों इसके अलावा मेरा एक वीडियो UM66 chip के बारे में भी है जिसका लिंक आपको यहाँ से मिल जाएगा, उसे भी जरूर देखिए। तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए और अगर मेरा कंटेंट आपको पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कीजिए। I really need your support.